नमस्ते, मेरा नाम लवीना लोध है और मैं ये विडियो मेरी और अपनी फैमली की सेफटी के लिए बना रही हूँ मेरी शादी महेश भट के भांजे सुमित सबरवाल के साथ हुई थी और मैंने उनके खिलाफ डिवोस केस फाइल किया है क्योंकि मुझे पता चल गया था वो ड्रग सप्लाइ करते हैं आक्टर्स को जैसे अमायरा दस्तूर, सपना पभी एक्सेक्टरा और उनके फोन में भी बहुत अलग-अलग किसम की लड़कियों की तस्वीरे होती है जो वो डिरेक्टर्स को दिखाते हैं तो वो लड़की भी सप्लाइ करते हैं और इन सारी बातों की जानकरी महेश भट को है महेश भट सबसे बड़ा डॉन है इंडिस्ट्री का यह पूरा सिस्टम वही ऑपरेट करता है और अगर इफ यू डों प्ले बाई दियर रूल्स वो आपका जीना हराम कर देते है महेश भट ने कितने लोगों की जिंदगी बरबाद कर दी है कितने अक्टर्स, डिरेक्टर्स, कम्पोजर्स को उन्होंने काम से निकाल दिया है वो एक फोन करते हैं पीछे से और लोगों का काम चला जाता है और लोगों को पता भी नहीं चलता है ऐसे उन्होंने बहुत जिंदगीया बरबाद की है और जब से मैंने उनके खिलाफ केस फाइल किया है, वो हाथ दोकर मेरे पीछे पढ़ गया है, अलग-अलग तरीके से वो मेरे घर में घुसने की कोशिश कर रहे है, पूरी कोशिश की उन्होंने मुझे इस घर से निकालने की, और जब मैं पुलिस्टेशन NC लिखाने जाती तो कोई मेरी NC भी नहीं लेता, और बहुत मुश्किल के बाद, अगर मैं NC लिखा भी देती हूँ, तो कोई आक्शिन नहीं होता, अगर कल कोई हाथसा मेरे साथ, या मेरी फैमिली के साथ होता है, तो only people who are responsible is महेश भट, मुकेश भट, सुमित सबरवाद, साहिल सैगल, और क क्या क्या कर सकते है, because महेश भट इस एक्स्ट्रीमली पावफुल एंद इंफ्लुएंशिल, थांक्यू, नमस्ते, मेरा नाम लवीना लोध है, और मैं ये विडियो मेरी और अपनी फैमिली की सेफटी के लिए बना रही हूँ, मेरी शादी महेश भट के भांजे सुमित सब और उनके फोन में भी बहुत अलग-अलग किसम की लड़कियों की तस्वीर होती है, जो वो डिरेक्टर को दिखाते हैं, तो लड़की भी सप्लाइ करते हैं, और इन सारी बातों की जानकरी महेश भट को है, महेश भट सबसे बड़ा डॉन है इंडिस्ट्री का, ये पूरा सिस्टम वही ऑप्रेट करता है, और अगर इफ यू डोंट प्ले बाइद रूल्स वो आपका जीना हराम कर देते हैं, महेश भट ने कितने लोगों की जिंदगी बरबाद कर दी है, कितने अक्टर्स, डिरेक्टर्स, कंपोजर्स को उन्होंने काम से निकाल दिया है, वो ए अलग तरीके से वो मेरे घर में घुसने की कोशिश कर रहे है, पूरी कोशिश की उन्होंने मुझे इस घर से निकालने की, और जब मैं पुली स्टेशन एंसी लिखाने जाती हूँ, तो कोई मेरी एंसी भी नहीं लेता, और बहुत मुश्किल के बाद, अगर मैं एंसी सेगल और कुमकुम सेगल, अट लोगों को पता तो चले के बन दर्वाजे के पीछे इन्होंने कितने लोगों की जिंदगी बरबाद की है, और ये क्या क्या कर सकते है, विकाज महेश भाट इस एक्स्ट्रीमली पावफुल एंद इंफ्लूएंशिल, थैंक्यू